आज जानेंगे एक ऐसे स्थान के बारे में जहां लगभग आठ मीटर ऊंचे सैकड़ों खड़े पत्थर प्रहरी बने हुए हैं और जिनकी उत्पत्ति काल्पनिक लोक कथाओं में छिपी हुई है। meghaly की जैतिया हिल्स में nartiang नाम का एक गांव है। यहाँ की शांत वादियों में एक समय पुराने शासकों के सम्मान में कई monolith यानी पत्थर के खंभे बनाए गए थे। इतिहासकारों के अनुसार इनमें से कुछ monolith कई शताब्दियों पहले के हैं और कुछ को अंतिम बार उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य में जोड़ा गया था। इस स्थल को आसानी से monolith का बगीचा कहा जा सकता है। सामान्य बगीचे की तरह ही लोग nartiang monolith की साइट पर समय बिताना पसंद करते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि यह चट्टानी स्थल बहुत ही अनोखा दिखता है और समय गुजारने के लिए एक बेहद सुंदर जगह है। रहस्यमय तरीके से इन विशाल पत्थरों को इस तरह से खड़ा किया गया कि इनको देखने के लिए घुमावदार रास्तों से होकर गुजरना पड़ता है। बेहद पुराने ऊंचे पेड़ इन monolith के साथ साथ चलते हैं और इस स्थल को बहुत ही रहस्यमयी रूप देते हैं। nartiang monolith संभवतः एक ही स्थान पर monolith का सबसे बड़ा संग्रह है। दिलचस्प बात यह है कि चट्टान का प्रत्येक टुकड़ा किसी न किसी को समर्पित है। उदाहरण के लिए खड़े monolith या मेनहिर, जिनको स्थानीय रूप से moo synrang के नाम से जाना जाता है, पुरुष पूर्वजों को समर्पित है। सपाट वाले या dolmins, जिनको स्थानीय भाषा में मुंह किंथाई कहा जाता है, महिला पूर्वजों को समर्पित है। इनमें से एक मेनहीर सचमुच अलग दिखता है। यह शायद दुनिया में सबसे ऊंचा है। कहते हैं कि इसको एक सैनिक यू मार फालिंकी ने बनवाया था। nartiang सिर्फ सदियों पुरानी चट्टानों के बारे में नहीं है। लोग nartiang को इक्यावन शक्तिपीठों में से एक भी मानते हैं। देवी दुर्गा को समर्पित अखंड स्थल के पास एक nartiang दुर्गा मंदिर है। आज यह जगह देश के सबसे लोकप्रिय गंतव्यों में से एक है। पर्यटक खड़े पत्थर के रहस्य को देखने आते हैं।